सिटिगी और पाँच गंटे अठारा मिनट पच गए हैं पांच ओएकिस किलो मेंटर पच गए है और पिछे एक गाउं से निकले देख ग्रिफित काफी पारिश थी हुआ सुट फुट पारिश और सामने काफी सुदर नजार आगी रेंबो देखने को मिल रहा है काफी मोटा अंता जा रहे है अप्र प्रकरते के नजारों पेसे एक पेस्ट इम ती नजारा प्रेट पुट आप इस उन्दर रेंबो हो रहे है ना पारिश हो गया ट्रिया भी और खुश्बो ऐसी और ये मिटी की मतलब ब्याई नहीं करते है बहुत अच्छी अर ये पुरा रेंबो देखनी पा रहे कि में बादल भी है ना रहे इस पुड़ा वहाद आफिशन ना रेंबो हुँआ है ना पीक्रों कॉड़ी कामरी स्थाथ अज़्फ कॉड़ी होते हैं कि और गड़ी कामरी के अंदर केमरे लगे होते हैं पीडिंग कैमरे जो अगर कोई तैशुदा स्पीड से ज्यादा जा रहा हूं जोगी सारे जाते हैं लंबे रूप पर कोशी सारी यही करते हैं कि जल्दी पहुचा जाए तो स्पीडिंग हो जाती है पर स्पीडिंग एक अच्छी आदत नहीं है कभी भी ना करें कंट्रोल करें तो अंडरकवर कार क्या होती है कि नॉर्मल कार मदलम जो नॉर्मल जैसी दिएने वाली कार और उसके अंदर बड़े-बड़े कैमरे अगर कोई तैस्टोदा स्पीड से ज्यादा देजी से जाएगा तो वो जो गड़ी के अंदर कैमरे रखे हैं वो उनको पकड़ लेंगे और पकड़ने बाद वो कहेंगे कुछ निवस घर भाई नहीं मेरे ख्याल से मेरी स्ट्रीट ठीक थी तो मेरा फाइन नहीं आएगा कुछ नहीं तो पड़ते जा रहे हैं सिड्नी की तरफ वाज का जो देन है वो काफी उपर नीच होने वाला है जब चले रहे तो उनिस पंद्रा उनिस डिग्री था कुछ एड़ी लेंड में फिर आके जागे इंकंतिस पैंतिस डिग्री होया करीम नौसों किलोमेटर से ज्यादा चुछ चुग है इच में एक दो बार पेट्रोल परवाया तो पहीं चौटी सी प्रेक भी होती है जब चुटे चुटे टाउन जा रहे हैं वो पाइपास निगाल रखे हैं सारे पाइपास जागे हैं एक दो दो किलोमेटर अंदर सूथ अस्टेलिया के जो टाउन थे वो तो सुड़क के यू पर थे जो विक्टोरियन टाउन जाएं जो चुटे नोटे वो पाइपास से अंदर जागे हैं सारे दो दो चार चार जाएं में बड़ते जा रहे हैं अपना कारों आगे बड़ता जा रहे हैं तो हम मैंटर हो चुक हैं न्यू साओथ वेल्स में काफी देर पहले हो गे थे मैंसे तो और हम जा रहे हैं सिद्नी के एक सपर पैरामेटा में तो ये नियू साओथ वेल्स स्टेट कुछ ऐसा ऐसा है कि पहडिया चोटी मोटी और काफी अरियाली बहुत ज्यूदा रही हाली है नियू साओथ वेल्स में खासकर जो विक्टोरिया के बाटर के साथ नियू साओथ वेल्स लगता है काफी हरा है तो यहां पे जाड़ी खड़ी हुई है शायद सुस्ता रहे हैं तो यह देखें आप समझे उपर 36 किलमेटर कुंडा गई ते नाम रखा है कुंडा की कुंडा जी यह काफी एक अच्छा चोटा सा टाउन है कुंडा गई अच्छी अविफासी अबादी है तो यह चोटा जी है और रहने लाए हैं अब नाग किसी को अच्छा लाइफ बितानी है अब साथ सुत्री बीना जादा कीच लिच लिए तो गुंडा गई इस वेरी गूड ऑप्शन है तो यह पाडिया काट काट के बिलकुल रस्ते बना रखे हैं न्यो साथ वेल्स तो यह काफी बाइट लाइफ बढ़ी है सब्सक्राइब तो यह इतने हो साथ वेल्स का कुछ ऐसा ऐसा जोग्राफी है पहड़ी एरिया और इसमें टैंगरो की बाइब बादल का फिरक्ट से ना क्लियर शाद आपको दिखाई ना देए चले ठीए अभी एंट्री मारी है बस सिड्नी के अंदर काफी टाइम हो गया ड्राइविंग करते हुए रात के साड़े ग्यारा बच गया है सुबह नो बजे स्टार्ट किया था तो साड़े चोदा गंटे होगे ड्राइविंग करते हुए पीच में दो चोटे-चोटे ब्रेक भी लिये दे जब पेट्रॉल परवाया रहा और अभी चप्रीस मिनटे में पहुंच जाएंगे अमने डेस्टिनेशन पर राथ काफी होगी है सोच रहार रस्ते सही पकड़ लें कुछ खाने का कुछ की एफसी वगरा दे लें या और कुछ अमेही हुआ हुआ है तो ब्रॉच भलड्स काफ्या प्याएंग वाया ब्रॉच जाएंग झाल तो जाएंगे जाएंगे पर्वाट ये आती हो, यहां दा पूरी नेंद आने लग रिया भी अब लाइट पेख्ड़े हो गए हम और लाइट के उपर कामेरे लगे हुए हैं अब तो बस जाएंगे थोड़ा नाएंगे, सुएंगे और बस और कल दिन चरू करेंगे खाना भी तो खाएंगे कहां कुछ काना पिना खाएंगे तो ठी है दोस्तों बस आज का दिन यही पे समाब्द करते हैं पिल कर जाके बच्चों से भी बाते करना है दो हुच्चे हैं पेरे-पेरे से दो छोटे पेरे-पेरे बच्चे हैं कुंसे भी बात्चीत हमा रहे हैं एक मामाजी का लाड़ला बेटा एक मामीजी का दो बच्चे हैं दोनों को अलग-अलग प्यार है पेरे में तो उस तरह दिखा रहे है अच्छा है तो साइड नहीं जाना है क्या है सुट कटक कभा रहा है अच्छा यहीं से चलते हैं परामेटर वो पेक्सटां से लेगे जा रहा है जाएंगे परामेटर तो आज फ्राइड नाइट है यहां पर फ्राइड नाइट एक वीकेंड जिसको सेलिब्रेट करते हैं मतलो इट सेलिब्रेशन नाइट के वही बुरा वीक हमने काम किया आज पांचवाँ दिन था काम करने का वो डन हो गया अब सेटरड़ शंड़ेश चुटी है तो चलो फ्राइड नाइट से ही इंजोए करें जो हमने मेहनत करी है पाँच दिन उसको सेलिब्रेट करते है तो ठीक है दोस्तों मिलते है बने रही है गाँ